दोस्तों, आज मन बहुत विचलित है। दोस्तों, कहते नहीं कि अगर किसी के साथ खून का रिश्ता हो या ना हो, लेकिन अगर एक दिल से जुड़ा हुआ हुआ आदमी होता है तो उसकी कमी बहुत ज़्यादा सताती है। जी हाँ, आज हम फिर से एक बार बात कर रहे हैं मालती चौहान और विष्णु राज इन लोगों की। सबको पता है कि यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा नेम फेम था इनका, लेकिन आज वो नाम फेम किसी काम का नहीं रह गया। आज इनका एक छोटा सा बच्चा है, अनाथ समझो, अनाथ ही समझ लीजिए, अनाथ के जैसा हो गया है। फिलहाल वो अभी अपनी नाना के घर है, अपनी मौसी के घर है, और उस बच्चे को देखकर एक बहुत तरस आता है दिल में कि बताओ आज बच्चे का माँ बाप कोई नहीं है उसके साथ में, और वो बच्चा जो सारे शौक उसके पूरा हुआ करते थे कभी, अब वो क्या वो फिर से वो सारे सुख देख पाएगा। आज विष्णुराज जेल में है, मालती चौहान की डेथ हो गई है, आप सबको पता ही है, उन्होंने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली है और उनके नाम पर बहुत लोगों ने व्यूज कमाए हैं। लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि उनके अंतिम संस्कार में चंदा तक लगा है। मैं क्या बताऊं, ऐसे दुख की घड़ी है, मुझे बताते हुए बहुत अफसोस हो रहा है। अभी मैं दिल्ली से ये वीडियो बना रहा हूँ, ये घटना यूपी की है, लेकिन मेरे दिल को एकदम से झझकोर झझकोर के रख दी है। हालांकि मालती चौहान का मैंने भी मीटअप कर रखा है, मेरे से भी मिली है। मालती चौहान जब इंडिया गेट आई थी, बहुत ही खुश मिजाज है। और ये विष्णुराज ये आपस के पति पत्नी की लड़ाई झगड़ा के कारण ऐसा हो गया, नहीं तो शायद आज दोनों पति पत्नी अच्छे से रह रहे होते। जब इनके घर में गरीबी थी, कुछ भी नहीं था खाने पीने को, तब काट लिया इन्होंने, लेकिन अभी सारे सुख पूरे हो रहे थे, सारे शौक पूरे हो रहे थे, सब चीज की कमी नहीं, किसी चीज की कमी नहीं थी, और फिर भी आज देखो ये हाल हो गया। तो इसका सबसे बड़ा मेन कारण यह है गुस्सा आपस का। दोनों गुस्सैल थे, पति पत्नी दोनों गुस्सैल थे, वो उसके साथ मारपीट करता था, वो उसके उल्टा सीधा बोलती थी, यही चल रहा था फिलहाल इन दोनों के अंदर। और आखिरकार में इस गुस्से ने मालती चौहान की जान ले ली। तो दोस्तों, हमारे समाज, हमारे घर परिवार में भी यही होता है। अगर हम अपना गुस्सा अपने काबू में नहीं रखते हैं तो खामियाजा आप देख सकते हो कितना लंबा भुगतना पड़ सकता है। इसलिए प्लीज़ आप लोगों से निवेदन है कि घर परिवार में कितना भी ग्रह क्लेश क्यों ना हो, इस तरह का कदम बिल्कुल मत उठाएं। और पति पत्नी जो का जो प्यार है वो एक गाड़ी के दो पहिए की तरह है, बैलेंस बना के रखना पड़ता है। अगर एक गुस्सा हो रहा है, मारपीट कर रहा है, तो दूसरे को समझ लेना चाहिए, और अगर दूसरा ऐसा है तो पहले को समझ लेना चाहिए।
अभी कुछ लोग शक के घेरे में हैं। विष्णु राज फिलहाल जेल में है और एक दो लोग और जेल में जा सकते हैं। राहुल राज को भी जेल हो सकती है, अमरनाथ को भी जेल हो सकती है, गोरखपुरिया भौजी को भी हो सकती है। कई लोग अभी शक के घेरे में हैं। फिलहाल अभी पुलिस छानबीन कर रही है। कुल मिला के अगर किसी को आत्महत्या के लिए आप उकसाते हो तो कहीं ना कहीं वो भी एक दंड है, वो भी एक घेरे में आती है, उसके प्रति भी उचित कार्रवाई की जा सकती है और ये दो चार दिन के अंदर में ही होगा, क्योंकि एक महान यूट्यूबर की डेथ जाया नहीं जाएगी। अभी देखते हैं क्या होता है। तो फिलहाल आज मन बहुत ज़्यादा विचलित है। सबसे ज़्यादा तो अब उस छोटे बच्चे का क्या होगा, अभी जो तीन साल चार साल का जब प्यार से बोलता है अम्मा कहाँ गई, मम्मी कहाँ गई, तो बड़ा दुख होता है उस बच्चे का। मैं जब जब वीडियो देखता हूँ ना तो मेरी अंदर की आत्मा कांप उठती है कि छोटा सा बच्चा, बताओ इसका क्या कसूर था। कसूर तो मालती चौहान का था, विष्णुराज चौहान, विष्णुराज का था, लेकिन छोटे से बच्चे का क्या कसूर था जो आज अनाथ हो गया। ना उसके पास उसकी माँ है, ना उसके पास उसका पापा है। आप समझ सकते हैं उस बच्चे का दर्द। प्लीज तो अपने क्रोध को, अपने गुस्से को काबू रखिए और अपनी फैमिली को संभाल के रखिए। बस यही कहना चाहता हूँ, क्योंकि क्रोध विनाश का सबसे बड़ा मूल रूप होता है। इसको आने मत दीजिए प्लीज।